Hey everybody, welcome in this channel. Today we are doing our chapter number 15 Present Perfect Continuous Tense. इस टेंस की हिंदी की आइडेंटिफिकेशन होती है रहा है, रहे हैं, रही है और इसके साथ में आपको समय दिया हुआ आएगा। अगर देखा जाए रहा है, रही है, रहे हैं तो है हमारी कंटिन्यू की, प्रेजेंट कंटिन्यू की, बट यहाँ पे हमें परफेक्ट भी दे रखा है तो इसके साथ हमें क्या आएगा, टाइमिंग दिया हुआ आएगा। और इसकी इंग्लिश में आइडेंटिफिकेशन देखी जाए तो वो होती है हमारी सिंस और फॉर। सिंस का यूज होता है एक डेफिनेट टाइम के लिए और फॉर का यूज होता है इनडेफिनेट टाइम के लिए। अब देखते हैं हम इसका स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर के अंदर क्या यूज होता है, इसके एफर्मेटिव में होगा सब्जेक्ट हैज या हैव प्लस में बीन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G प्लस में आपका आएगा सिंस या फॉर और प्लस में आपका आएगा एडवर्ब, जो भी टाइमिंग दी हुई है। जब हम इसको निगेटिव में चेंज करेंगे तो मैंने आपको बताया है कि हमारी जो भी हेल्पिंग वर्ब होती है उसके जस्ट बाद में आपको क्या लगेगा, नोट लगेगा, तो आपका सेंटेंस निगेटिव में चेंज हो जाएगा। उसके बाद अगर इंटेरोगेटिव हमें बनाना है तो हमारी हेल्पिंग वर्ब है हैज और हैव, ये आगे आ जाएगी और सब्जेक्ट हमारा पीछे चला जाएगा और फिर आएगा आपका बीन और सेंटेंस आपका लास्ट में आपके क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। इंटेरोगेटिव और निगेटिव दोनों ही बनाने हैं तो इंटेरोगेटिव हमारा बना हुआ है, इसके अंदर क्या लगा देंगे हम, हैज हैव प्लस में सब्जेक्ट और प्लस में नोट। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता है कि बीन से पहले आएगा या इसके बाद आएगा तो हमें एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, नोट बीन, हमें बीन नहीं बजानी। ये हमारा Present Continuous Tense है। Now we are doing exercise. First में आपको हैज बीन दिया हुआ है तो रीडिंग आएगा, Alex has been singing, John has been watching, children have been playing, Alice has been finding, I have not been studying, my mother has not been cooking, Mayur has not been eating. इसके बाद आता है हमारा सेंटेंस को इंटेरोगेटिव और निगेटिव। आपका एक सिंपल सा तरीका है, अगर हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद में आपने नोट लगा दिया तो आपका सेंटेंस निगेटिव बन जाएगा और हेल्पिंग वर्ब आगे आ जाए और सब्जेक्ट पीछे चला जाए और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ जाए तो हमारा सेंटेंस इंटेरोगेटिव में बन जाएगा। यहाँ पे आई हैव नॉट बीन, हमें बीन नहीं बजानी है। I have not been working in the post office for five years, ये आपका निगेटिव में बन गया और इंटेरोगेटिव में आपका हैव आगे आ जाएगा, आई पीछे चला जाएगा, नोट इसमें आएगा नहीं और बीन से लेके आपका सेंटेंस है जी जाएगा और क्वेश्चन मार्क आ जाएगा।
सेकंड में the doorbell has not और हैज़ द डोरबेल और बीन के बाद आपका सेंटेंस हैज़ ही जाएगा और क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। They have not been playing और हैव दे बीन प्लेइंग और क्वेश्चन मार्क लग के आपका सेंटेंस एज इज आ जाएगा। नेक्स्ट है we have not been learning our lesson for two hours और have we been learning our lesson for two hours. It has not been और हैज़ इट और बीन लगा के आपका सेंटेंस एज इज आ जाएगा। I have not been watering और have I been watering the garden for the और लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर लगाना इंटेरोगेटिव में। नेक्स्ट है my younger brother has not been living in this house since 2017 और हैज माई यंगर ब्रदर और बीन से आगे सेंटेंस एज इज आ जाएगा। मैंने यहाँ टिक मार्किंग इसलिए छोड़ रखी है क्योंकि जो ऊपर का सेंटेंस है वो एज इज ही नीचे आएगा, लाइक दिस, जैसे यहाँ पे आएगा been living in this house since 2017 और क्वेश्चन मार्क। इसके बाद आता है हमारे सेंटेंस को पॉजिटिव बनाना है। पॉजिटिव बनाने का सिंपल सा तरीका होता है, आप नोट को रिमूव कर दो, सेंटेंस आपका पॉजिटिव बन जाएगा। आई हैव नोट, अगर हमने नोट को रिमूव कर दिया और सारा सेंटेंस एज इज लिखा तो ये हमारा पॉजिटिव में बन गया। हैज ही, ये हमारा इंटेरोगेटिव है तो ही आगे आ जाएगा और हैज पीछे आ जाएगा और नोट रिमूव हो जाएगा, तो he has been watching a movie for an hour. We have not, हमको नोट रिमूव कर देना है तो ये बन जाएगा we have been playing football since morning. और आई हैव है, जब हम इसको सिंपल में बनाएंगे तो आई हैव आ जाएगा और नोट रिमूव हो जाएगा। इसके बाद सारा सेंटेंस एज ही जाएगा और इसका क्वेश्चन मार्क रिमूव हो जाएगा। सेम ये आएगा आपका, इट आगे आ जाएगा, हैज इसके बाद में आ जाएगा, इस तरीके से क्रॉस हो जाते हैं ये, नोट हमारा रिमूव हो जाएगा और been raining since last Tuesday और ये हमारा सेंटेंस पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा। ये है आपका चैप्टर नंबर 15। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें।